Hi guys, welcome to study Couch. तो आज हम बात करेंगे budget के बारे में, जिसको कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट भी बोला जाता है। ये क्या होता है, किस तरीके से ये बनाया जाता है और क्या-क्या चीज़ें इसमें इंक्लूडेड होती हैं और किस तरीके से जो indian parliament है उसमें ये पास होता है, इसके बारे में जो पूरा डिटेल प्रोसेस है उसके बारे में हम जानेंगे। और अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, तो लेट्स स्टार्ट। तो एकदम बेसिक से हम स्टार्ट करते हुए सबसे पहले एक एग्जांपल कंसीडर कर लेते हैं। जैसे कि मान लेते हैं ये कोई पर्सन है टिन और जिनके पास में एक गवर्नमेंट जॉब है, मतलब कि इनके पास जो मंथली सैलरी है वो आती है और काफ़ी अच्छी खासी मंथली सैलरी आ जाती है और उसका जो 50% ये अपने बैंक अकाउंट में, सेविंग अकाउंट में रखते हैं और बाकी जो 50% वो अपनी वाइफ को दे देते हैं, जिससे कि घर का खर्चा चल सके और वो कुछ पैसा अपने आप हिसाब से सेव कर लेती हैं। और ये पीरियड चलते चलते 3-4 साल हो गए हैं, ठीक है। उसके बाद में इनका मन करता है कि ये गाड़ी ये खरीदना चाहते हैं बेसिकली। तो इनके पास में ऐसी सिचुएशन में दो ऑप्शंस हो सकते हैं, या तो ये डायरेक्टली अपने बैंक में जाके वहाँ सेविंग अकाउंट से पैसा लेके गाड़ी खरीद सकते हैं, या फिर दूसरी सिचुएशन ऐसी हो सकती है ये अपनी वाइफ से कंसल्ट करें। अब पहली सिचुएशन में मान लो इनके द्वारा डायरेक्टली खरीद ली गई तो उसके बाद में इनकी वाइफ को जब पता चलेगा तो पंगा हो सकता है। और दूसरी सिचुएशन में ये अपनी वाइफ से के साथ में अगर कंसल्ट करते हैं तो उनका क्या रिएक्शन होता है, हो सकता है कि वो यही गाड़ी दिला दें, या फिर हो सकता है वो ये गाड़ी दिला दें कुछ अच्छी, या फिर हो सकता है कि वो नैनो ही दिला दें। तो ये सिचुएशन उनके मूड पे बेसिकली डिपेंड करती है। तो उसी तरीके से जो हमारा इंडिया, india है वहाँ पे जैसे इनका पैसा जो था वो बेसिकली सेविंग अकाउंट में था और कुछ इनकी वाइफ के पास में था। वैसे ही जो कंट्री है उसका पैसा जो है मेनली तीन फंड में होता है। एक होता है कंटिजेंसी फंड ऑफ india, दूसरा होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india और तीसरा होता है पब्लिक अकाउंट ऑफ india. एक एक करके अगर हम बात करें, जैसे कंटिजेंसी फंड ऑफ india जो है इसके बारे में जो प्रोविजन है वो indian constitution का आर्टिकल 267 में दिया जाता है और इसको बेसिकली जो प्रेसिडेंट ऑफ india है, मतलब कि रामनाथ कोविंद जी जो हैं, उनके द्वारा इसको हेल्ड किया जाता है। इसका मतलब यहाँ पे ये नहीं हो गया कि ये अपने पॉकेट में चेकबुक लेके घूम रहे हैं और जिसको मन किया उसको बांट रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसको ऑपरेट जो है वो फाइनेंस सेक्रेटरी के द्वारा किया जाता है। जैसे मान लो कंट्री में कोई इमरजेंसी की सिचुएशन आ जाती है या फिर कोई अनफॉर्चुनेट सर्कमस्टांसेस आ जाते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में जो प्रेसिडेंट है वो इस अकाउंट से, इस फंड से, कंटिजेंसी फंड ऑफ india से पैसा पार्लियामेंट की बिना परमिशन के स्पेंड कर सकते हैं। उसके अलावा सेकंड आता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india, जिसको शॉर्ट में CFI भी बोला जाता है। इसका प्रोविजन जो indian constitution में वो आर्टिकल 266 में बताया जाता है। अब जैसे जो भी डायरेक्ट टैक्स से पैसा आता है या फिर जो भी इनडायरेक्ट टैक्स से पैसा आता है, गवर्नमेंट के द्वारा किसी कंट्री से या किसी इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन से या फिर india के अंदर से ही लोन लिया गया है, तो वो सारे पैसा जो है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india में रखा जाता है। या फिर गवर्नमेंट ऑफ india के द्वारा किसी को लोन दिया गया है, उसका प्रिंसिपल आ रहा है या फिर उसका जो इंटरेस्ट है वो आ रहा है, तो वो सब पैसा भी कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india के अंदर ही रखा जाता है। और इस फंड से अगर मान लो एक रुपया भी निकालना है तो उसके लिए पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत होती है। बिना अप्रूवल के एक रुपया भी आप इस फंड से नहीं निकाल सकते। उसके अलावा थर्ड होता है पब्लिक अकाउंट ऑफ india. इसका प्रोविजन भी आर्टिकल 266 के अंदर ही है।
जैसे जो भी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं या फिर गवर्नमेंट मिनिस्ट्रीज जो होती हैं, उन सब के जो सेविंग अकाउंट्स का जो पैसा होता है डे टू डे ट्रांजैक्शंस के लिए ज़रूरत होती है, वो पैसा इसके अंदर आता है। उसके अलावा जैसे नेशनल स्मॉल सेविंग फंड्स जो हो गया या फिर डिफेंस फंड हो गया या फिर नेशनल इन्वेस्टमेंट फंड हो गया, और जैसे मान लो डिसइन्वेस्टमेंट अगर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा कुछ किया जाता है उससे जो पैसा आता है वो सारा पैसा पब्लिक अकाउंट ऑफ india के अंदर आता है। और इससे भी कोई पैसा निकालने के लिए parliament का जो प्रायर अप्रूवल है उसकी ज़रूरत नहीं होती है। अब budget की अगर हम बात करें, जिसको कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं, जिसको जनरली फर्स्ट फरवरी को अभी प्रेजेंट किया जाता है, इसके बारे में जो ये डेट है कि इसको कब प्रेजेंट करना है, ये फिक्स की जाती है प्रेसिडेंट ऑफ india के द्वारा, ये इसके मेन डिसाइड करता है। और यहाँ पे जैसे एक पीरियड की अगर हम बात करें तो 1999 से 2016 तक, 1999 से 2016 का जो पीरियड था, उस टाइम जब जनरल budget और रेलवे budget को अलग-अलग प्रेजेंट किया जाता था, तो उस टाइम फरवरी का जो लास्ट वर्किंग डेज होता था उस टाइम पे सुबह 11 बजे जो जनरल budget था उसको प्रेजेंट किया जाता था। बट 2017 में चेंज किया गया और इस budget को जो फर्स्ट फरवरी है उस टाइम से ही प्रेजेंट किया जाने लगा। उसके साथ साथ जो जनरल budget और रेलवे budget जो है उन दोनों को भी एक साथ प्रेजेंट किया जाने लगा और तब से अब तक यही सिचुएशन चल रही है। तो होता क्या है कि जैसे फाइनेंस मिनिस्टर जो है मेनली तीन फाइल्स के साथ में parliament में जाती है। ये तीन फाइल्स होती हैं, एक तो होती है अप्रोप्रिएशन बिल, दूसरी होती है फाइनेंस बिल और तीसरी होती है annual financial statement. Appropriation bill में बेसिकली होता है क्या है कि जैसे parliament से जो सी एफ आई है यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india, उससे कुछ पैसा निकालने की जो परमिशन है वो parliament से ली जाती है। और दूसरा होता है फाइनेंस बिल, इसमें बेसिकली जो पब्लिक है यानी कि जो जनता है उससे जो टैक्स वगैरह कलेक्ट करने के जो प्रोविजंस हैं, रूल्स एंड रेगुलेशंस में अगर कोई चेंजेस वगैरह किए गए हैं तो वो सब फाइनेंस बिल के अंदर रखे जाते हैं। और तीसरा होता है एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जिसमें कि parliament को ये दिखाया जाता है कि पैसा कहाँ से आएगा, पैसा कहाँ पे खर्च होगा, उसके बारे में पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन होती है। जैसे कि अगर हम एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट को देखें तो इसको मेनली ब्रॉडली टू कैटेगरीज में कैटेगराइज किया जाता है। एक budget रिसिप्ट में, मतलब पैसा कहाँ से आएगा, ये पैसे की इनकमिंग होगी, और budget एक्सपेंडिचर, ये पैसे की आउटगोइंग होगी, कहाँ कहाँ पे एक्सपेंड किया जाए, एक्सपेंडिचर होगा। जैसे कि रिसिप्ट में अगर हम बात करें तो रिवेन्यू रिसिप्ट से पैसा आता है और कैपिटल रिसिप्ट से, और budget एक्सपेंडिचर में रिवेन्यू एक्सपेंडिचर में जाता है और कैपिटल एक्सपेंडिचर में जाता है। जैसे budget रिसिप्ट को अगर हम देखें तो जो budget रिसिप्ट है इसमें basically revenue receipt, revenue receipt में दो तरीके से पैसा आता है, एक तो टैक्स रिवेन्यू से आता है और एक नॉन टैक्स रिवेन्यू से। टैक्स रिवेन्यू से मतलब कि डायरेक्ट टैक्स से, जैसे कि इनकम टैक्स हो गया, कॉर्पोरेशन टैक्स हो गया, मतलब कि पैसे वाले जो लोग हैं उनके द्वारा जो टैक्स दिया जाता है वो टैक्स रिवेन्यू के अंदर में आता है डायरेक्ट टैक्स की कैटेगरीज में। उसके अलावा होता है इनडायरेक्ट टैक्स, जैसे कि सेल्स टैक्स हो गया या फिर एक्साइज ड्यूटी वगैरह हो गई, ये सब जो नॉर्मल लोग हैं उन सब के द्वारा जो इनडायरेक्ट टैक्स वगैरह दिए जाते हैं वो सब बेसिकली टैक्स रिवेन्यू के अंदर ही आते हैं। उसके अलावा जैसे मान लो कोई लोन वगैरह इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा दिया गया, लोन दिया गया है, उस पर जो इंटरेस्ट आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे मेन पॉइंट है, इंटरेस्ट जो आ रहा है वो नॉन टैक्स रेवेन्यू के अंदर रखा जाता है। और कोई भी जो इंस्टीट्यूशंस वगैरह हैं उनकी फ़ीस क्या है, फाइन्स वगैरह जो हैं वो सबसे भी जो पैसा आता है वो भी नॉन टैक्स रेवेन्यू के अंदर रखा जाता है। और मान लो कोई ग्लोबल एनजीओ है, उसके द्वारा कोई भी डोनेशन किया गया है इंडियन गवर्नमेंट के लिए, वो पैसा जो आता है वो नॉन टैक्स रेवेन्यू के अंदर में रखा जाता है। ये सारे जो पैसे आते हैं ये बेसिकली ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए कोई एसेट की तरह काम करते हैं, ना ही इनकी कोई लायबिलिटी होती है। वहीं पे जो कैपिटल रिसिप्ट होते हैं, जैसे कि मान लो कोई लोन की रिकवरी हो गई या फिर किसी कंट्री से और या फिर कोई इंस्टीट्यूशन से पैसा उधार ले लिया या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा डिसइन्वेस्टमेंट किया गया, तो इन सब चीज़ों से जो पैसा आता है वो कैपिटल रिसिप्ट के अंदर रखा जाता है। इसमें बेसिकली या तो लाइबिलिटी क्रिएट होती है सेंट्रल गवर्नमेंट पे या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का जो कोई एसेट है वो कम हो जाए। जैसे कि रिकवरी ऑफ लोन की अगर हम बात करें तो जैसे मान लो किसी को लोन दिया गया था, उस लोन की पूरी तरीके से रिकवरी हो गई, तो यहाँ पे जो एसेट है वो कम हो गया। एसेट कम कैसे हो गया? जब तक लोन की रिकवरी नहीं हो रही थी तब तक उस पर एनुअली बेसिस पे जो इंटरेस्ट था वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में आ रहा था। अब लोन की रिकवरी हो गई तो इंटरेस्ट कुछ आएगा ही नहीं, वो तो खत्म हो गया सिस्टम। तो इस वजह से जो एक एसेट की तरह जो काम कर रहा था वो हट जाएगा। बोरोइंग की अगर हम बात करें तो किसी कंट्री से या किसी ऑर्गेनाइजेशन से जब पैसा लिया गया है तो ये बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट पे एक लायबिलिटी क्रिएट करता है। लायबिलिटी का मतलब यहाँ पे ऐसे समझ सकते हैं कि अब यहाँ पे सिरदर्दी हो गई सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में कि उनको पैसा देना भी है पीरियड के बाद में, और उस पर जो इंटरेस्ट आ रहा है वो भी लौटाना है। तो बेसिकली ये एक लायबिलिटी सेंट्रल गवर्नमेंट पे हो जाती है। और अगर हम budget एक्सपेंडिचर की बात करें, जिसको कि दो टर्म्स में डिफाइन किया जाता है, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में और कैपिटल एक्सपेंडिचर में। अब रेवेन्यू एक्सपेंडिचर में जैसे कि जो लोन लिया गया था उधार, उस पर जो इंटरेस्ट पे किया जाता है वो बेसिकली रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर में आता है। यहाँ पे ध्यान रखें, जो एक्सपेंडिचर की अगर हम बात करें तो यहाँ पे मनी जो है वो आउटगोइंग हो रही है, ठीक है, पैसा जा रहा है, खर्च हो रहा है यहाँ पे। और जैसे सब्सिडीज़ वगैरह जो हैं, जैसे कि सिलेंडर वगैरह की जो सब्सिडीज़ वगैरह दी जाती हैं, उन सब पे जो पैसा खर्च होता है वो भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर ही रखा जाता है। और जैसे गुड्स एंड सर्विसेज की अगर हम बात करें, जैसे मान लो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ जो हैं उन सब की जो सैलरी वगैरह दी जाती है, और ओल्ड एज के जो लोग हैं उनको पेंशन वगैरह दी जाती है, डिफेंस पे जो पैसा खर्च होता है, सीआरपीएफ वगैरह पे जो पैसा खर्च होता है, उन सब पे जो पैसा खर्च होता है वो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर आता है। इन सबसे ना तो सेंट्रल गवर्नमेंट को कोई एसेट बन रहा है, ना ही कोई लायबिलिटी बन रही है। उसके साथ साथ जैसे कोई स्टेट गवर्नमेंट है या फिर कोई यूनियन टेरिटरी है या फिर कोई फॉरेन कंट्री है, अगर उसको कोई ग्रांट दी जाती है तो वो भी रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के अंदर ही आती है। और यहीं पे हम रेवेन्यू डेफिसिट को भी समझ सकते हैं, जैसे कि जितने पैसे की आउटगोइंग होती है और जितने पैसे की इनकमिंग होती है उसके बीच का जो डिफरेंस है वो रेवेन्यू डेफिसिट होता है, यानी कि revenue expenditure minus revenue receipt is equal to revenue deficit. वहीं पे अगर हम कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करें तो इससे या तो एसेट क्रिएट होता है।
या फिर सेंट्रल गवर्नमेंट पे जो लाइबिलिटी है वो क्रिएट होती है। जैसे कि कंस्ट्रक्शन ऑफ नेशनल हाईवेज की अगर हम बात करें, मतलब नेशनल हाईवेज को जब बनाया जा रहा है तो ऐसी सिचुएशन में जो एक एसेट की तरह सेंट्रल गवर्नमेंट के पास में काम करता है कि नेशनल हाईवेज बन गए। और उसके अलावा जैसे गवर्नमेंट लोन की अगर रीपेमेंट हो जाती है तो जब तक लोन की रीपेमेंट नहीं हो रही थी तो उस पर इंटरेस्ट भी दिया जा रहा था, तो वो बेसिकली एक लाइबिलिटी जो पड़ रही थी वो कम हो गई। और कोई फैक्ट्री को इस्टेब्लिश कर दिया गया, ये भी एक एसेट की तरह काम करेगा। हेल्थ और एजुकेशन पे जो भी पैसा खर्च होता है वो सारा पैसा कैपिटल एक्सपेंडिचर में रखा जाता है। और यहाँ पे हम जो कैपिटल डेफिसिट है उसको भी ऐसे ही समझ सकते हैं कि कितने पैसे की आउटगोइंग और कितने पैसे की इनकमिंग कैपिटल के अंदर हो रही है, उसका जो डिफरेंस है वो कैपिटल डेफिसिट होता है। यानी कि capital deficit is equal to capital expenditure minus capital receipt. अब यहाँ पे जो budget होता है जिसको कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोलते हैं indian constitution में, इसके पांच मेन प्रोसेस होते हैं। सबसे पहले budget को प्रेजेंट किया जाता है, फाइनेंस मिनिस्टर अपनी स्पीच देते हैं parliament में, और उसके बाद में ये budget प्रेजेंट होता है। और budget को जैसे ही प्रेजेंट किया जाता है उस पर जनरल डिस्कशन होता है, मतलब मेनली जो आउटलाइन वगैरह जो है उन सब पे, की हाईलाइट्स जो है उन सब पे ही डिस्कशन होता है। और उसके बाद में जो हाउस होता है उसको एडजर्न कर दिया जाता है। और जो ये budget प्रेजेंट किया गया था, ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं इन सबको जो स्टैंडिंग कमिटीज होती हैं उन सबके पास में भेजा जाता है, जिससे कि जो डिमांड फॉर ग्रांट है, मतलब कि यहाँ पे जो budget के अंदर डिमांड की गई कि हम इतना पैसा इस चीज़ पे खर्च करना चाहते हैं, इतना पैसा इस चीज़ के लिए दे दो, वहाँ पे खर्च करना चाहते हैं, उस सबको वो स्टैंडिंग कमिटीज़ के द्वारा देखा जाता है। जनरली इनको एक महीने का पीरियड दिया जाता है। और इसके बाद में जो डिमांड फॉर ग्रांट है उस पर वोटिंग की जाती है। ये सारी वोटिंग जो है लोकसभा के अंदर ही होती है, राज्यसभा का इसमें कोई रोल नहीं होता है। और जब ये वोटिंग कंप्लीट हो जाती है तो उसके बाद में अप्रोप्रिएशन बिल को पास किया जाता है और फिर फाइनेंस बिल को पास किया जाता है। तो एक एक करके हम देखते हैं। सबसे पहले अगर budget रिप्रेजेंटेशन या फिर budget प्रेजेंटेशन की अगर हम बात करें तो इसको मेनली दो कैटेगरीज में कैटेगराइज किया जाता है, दो पार्ट्स में। पार्ट ए में जो budget के बारे में बात की जाती है वो बेसिकली जनरल इकोनॉमी क्या है india की उसके बारे में बताया जाता है कि हमने क्या-क्या विकास किया है, इस चीज़ के बारे में इनके द्वारा बताया जाएगा। और पार्ट बी जो है उसमें बेसिकली इनके द्वारा बताया जाता है कि कोई भी टैक्स वगैरह से रिलेटेड जो प्रपोजल्स रखे जाते हैं उन सब के बारे में। और जैसे ही इनकी स्पीच का कंक्लूजन होता है, स्पीच जैसे ही इनकी ख़त्म होती है फाइनेंस मिनिस्टर की लोकसभा के अंदर, तो उसके बाद जो एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो होता है उसको बेसिकली राज्यसभा के अंदर टेबल किया जाता है, वहाँ पे उसको रखा जाता है। और फिर उसके बाद जैसे जो जनरल डिस्कशन है वो बेसिकली दो स्टेज में होता है। सबसे पहले फर्स्ट स्टेज में जिसमें कि ब्रॉडली आउटलाइन किया जाता है उसके क्या-क्या की हाईलाइट्स हैं, क्या पॉलिसीज़ हैं, क्या प्रिंसिपल्स वगैरह रखे गए, जो कि दो तीन दिन का सिचुएशन होती है। और उसके बाद में जो हाउस है वो एडजर्न हो जाता है। और जो स्टैंडिंग कमिटीज़ की जो स्पेसिफिक डिपार्टमेंट्स वगैरह हैं या फिर मिनिस्ट्रीज जो हैं उन सब के पास में ये भेजा जाता है, जिससे कि वो इस पे जो डिमांड फॉर ग्रांट है उन सबको यहाँ पे स्क्रूटनाइज कर सकें।
अब यहाँ पे एक सिचुएशन और आती है, जैसे कि budget को प्रेजेंट तो फर्स्ट फरवरी को किया जाता है और पास जो है वो फर्स्ट अप्रैल को होता है। तो ये दो महीने का पीरियड जो होता है, या फिर ये पीरियड ज़्यादा भी बढ़ सकता है अगर अपोजिशन ज़्यादा नौटंकी करे तो। तो ऐसी सिचुएशन में जो ये पीरियड चलता है कम से कम दो महीने का, इस पीरियड में जो खर्चा वगैरह होता है गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ वगैरह की सैलरी, लाइट खर्चा, बिजली खर्चा, सब सब खर्चा जो है वो बेसिकली कहाँ से आएगा, उसका खर्चा कैसे चलेगा, उसके लिए जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो पार्लियामेंट में जाते हैं और वोट ऑन अकाउंट वहाँ पे डिमांड की जाती है। इसमें जनरली होता है कि जैसे टोटल एक्सपेक्टेड एक्सपेंडिचर जो होता है, मतलब कि आने वाले साल के लिए, जिस साल के लिए budget पेश किया जा रहा है उसका जो टोटल एक्सपेंडिचर है उसका वन सिक्स्थ जो है यहाँ पे वोट ऑन अकाउंट में डिमांड किया जाता है कि इतना पैसा हमें दो जिससे कि जब तक ये budget पास नहीं होता इसके बीच का जो पीरियड है इसमें हम अपना खर्चा चला सकें। और इसको बेसिकली जो पास है वो लोकसभा के अंदर ही किया जाता है, इसमें भी राज्यसभा का कोई रोल नहीं होता है, क्योंकि ऐसा indian constitution का जो आर्टिकल 116 का ए है उसमें बताया जाता है। अब यहाँ पे जो वोट ऑन अकाउंट में जो पैसा डिमांड इनके द्वारा किया जाता है और जो पैसा आता है ये बेसिकली सी एफ आई से, यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india के अंदर से ही इनको ये पैसा मिलता है। अब जैसे ही जनरल डिस्कशन खत्म होता है तो उसके बाद में हाउस एडजर्न हो जाता है और स्टैंडिंग कमिटीज़ के पास में ये जो budget की प्रेजेंट किया गया था ये पहुंच जाता है, जिससे कि वो डिमांड फॉर ग्रांट जो है उसको स्क्रूटनाइज कर सकें। और फिर उसके बाद में जो रिपोर्ट्स वगैरह हैं उनके द्वारा प्रिपेयर की जाती हैं और फिर उनको रिपोर्ट्स जो प्रिपेयर की गई हैं उन सबको हाउस में रिप्रेजेंट किया जाता है, हाउस में प्रेजेंट किया जाता है। और वहाँ पे हाउस में बेसिकली जैसे मिनिस्ट्री वाइज डिस्कशन होता है इन सारी रिपोर्ट्स पे, और उसके बाद में जो डिमांड फॉर ग्रांट होती है उस पे वोटिंग हाउस में की जाती है लोकसभा के अंदर। अब यहाँ पे कब ये वोटिंग की जानी है, कब इस पे डिस्कशन होना है, इसके बारे में जो टाइम है, मतलब कि इस डेट को ये चीज़ होगी, इस डेट को ये चीज़ होगी, इस चीज़ का जो डिसीजन है वो बेसिकली स्पीकर के द्वारा लिया जाता है। जो लीडर ऑफ द हाउस होते हैं उनके साथ में स्पीकर कंसल्ट करके ये टाइम डिसाइड करते हैं। और जिस दिन लास्ट डेट होती है उस दिन को बोला जाता है गिलोटिन। ठीक है, गिलोटिन में बेसिकली होता है क्या कि स्पीकर के द्वारा जितनी भी डिमांड फॉर ग्रांट है उन सबको वोट के लिए रखा जाता है बिना किसी डिस्कशन के, उसको ही यहाँ पे गिलोटिन के नाम से जाना जाता है, जो कि लास्ट दिन पे होता है। अब जैसे ही जनरल डिस्कशन वगैरह खत्म होता है और वोटिंग वगैरह जो वोट होते हैं डिमांड फॉर ग्रांट्स पे, अगर वो पास हो जाते हैं तो उसके बाद में जो अप्रोप्रिएशन बिल है वो आता है, जिसमें बेसिकली जैसे कि हमने पहले भी बात की जो सी एफ आई है यानी कि कंसोलिडेटेड फंड ऑफ india है, वहाँ से पैसा निकाल के खर्च करने के लिए इस बिल को लाया जाता है। इसमें मेनली दो प्रोविजंस होते हैं, दो तरीके की पैसे के बारे में इसमें बात की जाती है। एक तो जो डिमांड फॉर ग्रांट पे जो वोटिंग की गई है वहाँ का जो टोटल पैसा है वो इसमें इंक्लूडेड होता है। उसके अलावा चार्ज एक्सपेंडिचर होता है। चार्ज एक्सपेंडिचर को हम ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि मतलब प्रेसिडेंट वगैरह का जो इमोलमेंट होता है या फिर जैसे राज्यसभा के जो चेयरमैन होते हैं या डिप्टी चेयरमैन जो होते हैं उनकी सैलरीज वगैरह, उनके अलाउंस वगैरह, इस लोकसभा के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की सैलरी अलाउंस, सुप्रीम कोर्ट के जजेस वगैरह का जो सैलरी अलाउंस, कैग का यानी कि comptroller and auditor general of India जो है उनका, उसके अलावा गवर्नमेंट बॉडीज़ और एजेंसीज जो होती हैं उन सब का भी, जो कि indian constitution में मेंशन की गई हैं, उन सब का भी बेसिकली जो सैलरी अलाउंस होता है उससे रिलेटेड जो पैसा होता है वो सब चार्ज एक्सपेंडिचर के अंदर रखा जाता है, जिसपे कि जो पार्लियामेंट होता है उसकी कोई वोटिंग की ज़रूरत नहीं होती है। और ये इस तरीके से जो अप्रोप्रिएशन बिल है वो पास हो जाता है और अप्रोप्रिएशन बिल के बाद में फाइनेंस बिल को पास होने का प्रोसेस स्टार्ट होता है। वैसे तो जो फाइनेंस बिल है इसको जैसे budget को जब रिप्रेजेंट या प्रेजेंट किया जाता है हाउसेज में, तो उसके जस्ट बाद ही जो फाइनेंस बिल है उसको लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया जाता है, बट इसका जो पास होने का प्रोसेस है वो अप्रोप्रिएशन बिल के बाद में स्टार्ट होता है, जिसमें फाइनेंस बिल जो है इसमें बेसिकली होता है क्या कि जैसे मान लो टैक्सेशन वगैरह से रिलेटेड कोई भी प्रपोजल्स वगैरह हैं, कोई वेरिएशंस हैं, कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस में कोई चेंजेस वगैरह किए गए हैं ड्यूटीज़ वगैरह में, उन सबसे रिलेटेड जो प्रोविजंस होते हैं वो फाइनेंस बिल के अंदर रखे जाते हैं और फिर बाद में ये फाइनेंस बिल बेसिकली पास होता है। और ये किस तरीके से पास होता है, कोई भी फाइनेंस बिल हो गया, मनी बिल हो गया, मतलब जनरल बिल जो होता है किस तरीके से पास होता है, उससे रिलेटेड वीडियो जो है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप लोग वहाँ से जाके उसको देख सकते हैं, जिसमें काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया गया है। और जब ये फाइनेंस बिल पास हो जाता है तो बेसिकली जो budget है वो पूरी तरीके से पास माना जाता है और फर्स्ट अप्रैल के बाद में वो लागू हो जाता है। यहाँ पे जैसे लोकसभा और राज्यसभा की अगर हम बात करें तो इनमें काफ़ी डिफरेंसेस होता है budget के टाइम पे। जैसे कि जो डिमांड फॉर ग्रांट है उसकी जो वोटिंग या फिर जो इंट्रोडक्शन होता है वो बस लोकसभा में ही होता है, राज्यसभा में इसका कोई रोल नहीं होता है। और जैसे डिमांड फॉर ग्रांट के लिए जो अमाउंट है उसमें या कोई रिडक्शन करना है, कोई कमी करनी है, या फिर उस पर रिफ्यूज़ करना है, या फिर उसको एक्सेप्ट करना है, इस टाइप की जो भी चीज़ें हैं वो सब लोकसभा के अंदर ही होती हैं। राज्यसभा का यहाँ पे कोई भी लेना देना होता नहीं है। जो budget होता है उस पर बस जनरल डिस्कशन जो है वो राज्यसभा में होता है और जो डिमांड फॉर ग्रांट है उस पर वोटिंग राज्यसभा में नहीं होती है। तो यही थी कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन budget यानी कि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट के बारे में कि वो क्या होता है, किस तरीके से उसको बनाया जाता है, उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं और किस तरीके से जो indian parliament है उसमें उसको पास किया जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Hopefully you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.